हेलो व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे हर बार जब हम लोग स्टॉक लेते हैं तो वो नीचे क्यों आता है लेने के बाद, या बेचते हैं तो बेचने के बाद वो ऊपर क्यों जाता है, तो उसका हम लोग आज रीजन देखेंगे। देख लेते हैं कि स्टॉक लेने के बाद में घटता क्यों है या बेचने के बाद बढ़ता क्यों है, तो उसका हम लोग एक छोटा सा एनालिसिस करेंगे। देखिए, ये एक स्टॉक है, यहाँ पर मैंने दो टाइम फ्रेम लगाई हुई है, यह है डेली टाइम फ्रेम और यह पाँच मिनट की, मतलब इंट्राडे का जो छोटा टाइम फ्रेम है वो लगाया हुआ है। अब देखिए बाय सिग्नल यहाँ पर आ चुका है, इसलिए ये स्टॉकिस्टिक ऊपर जा रहा है, तो हमने यहाँ पर इसको बाय कर दिया। लेकिन छोटे टाइम फ्रेम पे क्या हो जाता है, ये ओवरबॉट हो जाता है और ओवरबॉट होने के बाद में इसे ओवरसोल्ड होने के लिए नीचे आना पड़ता है। जैसे ये बार-बार ऊपर जाता है और नीचे आता है। तो हम लोग छोटे टाइम फ्रेम पे नहीं देखते, बड़े टाइम फ्रेम का पिक्चर देखते। तो छोटे टाइम फ्रेम पे ये इसका बार-बार ऊपर जाके नीचे आना, ये हम लोग अवॉइड नहीं कर सकते। फिर आप मुझे बोलेंगे कि अगर ये ऊपर जाके नीचे आता है, ये आपनो, आपको मालूम है, तो फिर आप नीचे आने की राह क्यों नहीं देखते? जैसे कि यहाँ पर बाय दिया और फिर नीचे आने की राह देख ली। लेकिन 10 में से 5 स्टॉक इस तरह बिहेव करते हैं कि जो नीचे आते, लेकिन 5 स्टॉक ऐसे होते हैं कि जो नीचे आते ही नहीं। जैसे ये ओवरसोल्ड हो गया, बाय सिग्नल आ गया और ये यहाँ से ऊपर गया और आप बोलते हैं नीचे आने की राह देखो, नीचे आया ही नहीं, ये साइड में चला गया। जैसे यहाँ से ये साइड में जाके वापस नया हाई किया। तो हम लोग क्या करते हैं कि बड़े टाइम फ्रेम का जो बड़ा पिक्चर है उसमें पॉजिटिविटी स्टॉक में ढूंढते हैं। छोटे टाइम फ्रेम पे ये जो करेक्शन उसका ओवरबॉट ओवरसोल्ड जोन होने का जो साइकिल है उसे हम लोग फाइन ट्यून नहीं कर सकते, क्योंकि ये इंट्राडे का जो टाइम फ्रेम है 1 मिनट से लेके 75 मिनट्स तक हर टाइम फ्रेम में अगर आप फाइन ट्यून करने के लिए गए तो शायद आप कोई स्टॉक ले ही नहीं पाओगे। तो आपको ये वॉलेटिलिटी जो है जब बाइंग करने के बाद में नीचे आने का जो सिलसिला है ये हमेशा चलता रहेगा, ये आपको दिमाग में रखना चाहिए। वैसे ही सेलिंग करने के बाद में स्टॉक ऊपर क्यों जाता है, तो ये जो यहाँ पर ओवरबॉट हो गया उस वक्त यहाँ पर ओवरसोल्ड होता है और वो ऊपर जाता है। तो सेलिंग का जैसे यहाँ सिग्नल आता है और वो वहाँ से वो नीचे आने का बड़ा पिक्चर रहता है, लेकिन ये बार-बार ये नीचे ऊपर नीचे ऊपर जो होता रहता है, इसलिए ये चीज हम लोग अवॉइड नहीं कर सकते। हमें क्या देखना चाहिए कि हमारा स्टॉक जो है स्ट्रॉन्ग ट्रेंड में होना चाहिए, या हमने लिया तो अप ट्रेंड में होना चाहिए और हमने बेचा तो डाउन ट्रेंड में होना चाहिए, और वो बड़े पिक्चर पे ही हम लोग देख सकते हैं। इसको हद से ज्यादा हम लोग फाइन ट्यून नहीं कर सकते। अगर करने के लिए जाएँगे तो हमारी काफी अपॉर्चुनिटीज हम लोग मिस कर जाएँगे।